सब्सक्राइब करने कितने वेज होते उसके बारे में तो सेट को रिप्रेजन करने के दो वेज होते पहला तो होता है लिस्टिंग मेठ़ाड इसको यह हम लUC रोश्टर फर्म भी बोलते रोश्टर फर्म और जो सेकेंड होता है वोलता है सेट बिल्डर मेठ़ाड जो की सबसे पहला लिष्टिंग मेठड क्या होता है लिष्टिंग मेठड में हम लोग जितने ऐलिमेंट रहते हैं उसको भीष्ट करते मतलब एक table के list में arrange करते और उसको एक comma से separate करते तो इसमें हम लोग क्या करते elements are listed elements are listed और they are they are separated separated by comma and जो भी elements हम लोग लिश्ट कर रहे हो दो curly bracket के बीच में हम लोग लिश्ट करते हैं तो अगर हम लोग सेट्स of natural number दिखेंगे यहां पर जो लिश्टिंग में ठड़ है तो उसको हम लोग ऐसा लिखेंगे let a represent the set और natural number क्या होता है वन टू थ्री तो आप देखो जो भी मैं इसको curly bracket से close कर दूँगा तो हम लोग लिश्टिंग मेठड या फिर रोस्टर फ़र्म भी वह लिए तो हम लोग सेट को ऐसे ही रिप्रेजेंट करते हैं जो सेकेंड हमारा होता हुआ है रूल मेठड उसी को हम लोग बोलते सेट मिल्टर फॉर्म तो उसमें का होता है न तो इसमें मैं एक्जांपल लेता हुआ है तो सेट ऑफ नेचुरल नंबर तो यहां पर मैं क्या करूंगा सेट को रिप्रेजेंट करने के लिए समझो एक अंसीड़ा कि है मैंने हो सेट है तो एज़ा सेट सच डैट एक्स एक्स में ले रहा हुँ कि मतलब एक धिया है यहां पर इन के है नेच्ञरल नंबर है तो अ sì अगर मतलब हम यहाँ पर शेट को समझ सकते कि कहन की नेच्ञरल नंबर और यह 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 ग्यालों कर रहा है उसमें जितने वी ऐलिमेंट होंगे हो क्या होगा 1001224 बीन इंच्ड़न नंबर होते हैं अब अ अब लोग् जो टेक्सटबूक है, उसके exercise पर आते हैं तो अभी आप लोग इस्क्रीन पर सम देख रहे हो उसमें हम लोग को फास्ट में दिया है describe the set in roaster form मतलब हम लोग को से इन रोस्टर फार्म में लिखना है तो उसका फास्ट पर निया है हम लोग को यहां पर movement जो व्य है उसको हम लोग यह रोश्टर फिर में रिप्रिजन करते हैं तो फिर मीड है determined x रीपिट नहीं हो सकते थो लगों दो फार्स सम उनलोग नहीं सह जो 7ласти इसी और ऐसी सेले आई एक ऋसका वैट एक में कोष्ट संव चलिए रहाऊ लगा हुँ आएले इॉसका एस सट्रहाट एक इंटीजर, x कहा है इंटीजर है और वो कहा से कहा तक है, उसका हम लोग को limit भी दिया, तो minus 3 by 2 से x, फिर बाद में 9 by 2 तक है तो अगर मैं यहाँ पर divide करूँ, तो 3 by 2 कितना होता है minus 1.5 और 9 by 2 कितना होता है तो होता है 4.5, तो हम लोग को minus 1.5 से 4.5 तक जितने भी इंटीजर उसको लिस्ट करना है क्योंकि रोष्टलफ हम तो हम लोग ने वही बढ़ा था ना कि उसमें लिस्ट करते हम लोग तो अभी minus 1.5 से छोटा क्याएगा तो minus 1, 0 भी इंटीजर में होता है फिर 1 2, 3 3 और 4, 4 के आगे हम लोग ने लेंगे क्योंकि हम लोग 4.5 तक ही बोला है तो यह second question का answer होगा हमारा मजा आ रहे तो अब हम लोग थर सम पे चलते थर सम जैसा कि आप लोग स्क्रीन पे देख रहे हो उसमें हम लोग को दिया है c जासेट, select x x equal to 2 n प्लस 1 तो इसके अगर हम लोग element निकालेंगे तो x का जो पहला element आएगा तो 2 पे natural number कहां से 1 से start होता है तो n कितना हो जाएगा 1, 2, 1 जा 2, plus 1 कितना हो जाएगा 3, अगर इसका दूसरा element निकालेंगे तो हम लोग को मिलेगा 2 और यहाँ पे natural number 2 होता है 2, plus 1, 2, 2, 4, 1, 5 फिर ऐसी अगर x3 निकालेंगे 2, 3, plus 1, 2, 3, 6, plus 1, 7 तो आप अगर इसको गोर से देखोगे तो 3 के बाद से हम लोगो सारे odd number मिलते जारे तो इसका हम लोग list आराम से कर सकते तो c के जितने भी element हो जाएगे 3, 5, 7, 9, 11, 13 और यह ऐसी जाते जाएगा कहां तक तो infinity तक सेकंड सम पे आते सेकंड सम में हम लोगो दिया है describe the following set builder form मत्ता हम लोगों को इसको set builder form में represent करना है तो इससे पहले बाले question में हम लोगो क्या बोला था रोश्टर रफर्म में तो उसमें हम लोगों को सेट builder form में represent करना है तो मैं क्या करूंगा लेट अवी दा सेट और एक्स वहाँ पे एक्स का है तो एक्स होल नमबर होता है अभी होल नमबर क्या होता है किसी को पता नहीं होगा तो होल नमबर 0 से स्टार होता है जिरो 1234 567 and so on और ऐसे जाते है तो एक्स होल नमबर है और मैं यह पे एक और चीज लिखूंगा कि एक्स नेच्रल नमबर नहीं है तो मैंने क्योंकि होल नमबर जो है उस जीरो से च्रार रोता है जीरो वान तूर त्री फॉर ऐसी उसका सीरीज है और जो natural number है वो तो 1 से start होता है ना 1, 2, 3, 4 ऐसे उसका series है तो अगर मैं लिखे रहाओ x whole number है तो मतलब 0 उसमें included है और ऐसे लिखे रहाओ कि x natural number है तो मतलब यह जो 1, 2, 3, 4 आपके जितने है यह सारे हट जाते है तो मुझे तो सिफ 0 को represent करना था ना तो whole number हमारा represent हो गया I hope आपको समझा अब इसका second question जो दिया है उसमें हम लोग को आप लोग स्कीन पर भी देख रहे हो तो हम लोग को बोला है कि डिप्रेजेंट करने है इसको 0, plus minus 1, plus minus 2, plus minus 3 बस इसको हम लोग को represent करने है तो अभी कुछ student के दिमाग में आ गया होगा कि यह तो integer का format लग रहे है तो इसको मैं करता हूँ अभी x, वहाँ पर x का है, select x, यहाँ पर x है, minus 3 से लेके, और 3 के बीच में, और क्योंकि 3 included है, इसलिए मैं यहाँ पर equal to भी डाल दो, मतलब x का है, greater than or equal to minus 3, और less than or equal to 3, जहाँ पर x का है, x है integer, किसी को पता नहीं होगा, तो integer को हम लोग z से रिप्रिजेंट करते है, तो x का integer, अभी integer का होता है, integer में होता है, जो भी आपके, पर तो negative infinity से, फिर बात है, minus 4, minus 3, minus 2, minus 1, 0, 1, 2, 3, ऐसा जो series होता है, वह ही integer का होता है, तो मैंने उसको यहाँ पर वही रिप्रिजेंट किया, कि x is greater than or equal to minus 3, मतलब मतल तो 3, जो और उसका एक और solution भी हो सकता है, तो इसका एक और करने का तरीका है, मैं यहाँ पर minus 4 लिख दूँगा, और दिख दूँगा, x is greater than minus 4, तो minus 4 उसमें include नहीं होगा, तो minus 3 से होगा, और less than equal to 4, और वहाँ पर x करेगा integer, तो यह दोनों solution यह question के लिए, वैंक्स पर व अपने friends को भी चितना जादे से जादे हो सके, share करे, thank you